अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका BABLOO LAHORI और आज मैं review करने वाला हूं infinix Hot 40 Pro को। ये फ़ोन रिसेंटली लॉन्च हुआ है pakistan में 46000 के प्राइस टैग के साथ। कहीं पे ये फ्लैट प्राइसेस पे मिल रहा है, कहीं पे इसकी ब्लैक मार्केट भी चल रही है, मतलब नॉर्मल प्राइस से ऊपर बेचा जा रहा है। दो तीन कलर ऑप्शंस हैं। इसका जो गोल्ड कलर है उसकी तो 100% कोई ब्लैक मार्केट टाइप ही सीन चला हुआ है मार्केट में। मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ कुछ दिनों से। नोट सीरीज़ का फ़ोन infinix सस्ता बेच रहा है, hot series का फ़ोन महंगा बेच रहा है। तो एक्चुअल में कहाँ पे डिफरेंस है? क्या ये फ़ोन worth it है, आपको इसको लेना चाहिए या फिर नहीं, या इसके अलावा कौन सी बेटर ऑप्शंस है, इस video में सब बताने वाला हूँ। देखो, डिज़ाइन वाइज फ़ोन मुझे तो काफ़ी अच्छा ही लगा, बाकी हर बंदे की अपनी प्रेफरेंस होती है। दो तीन कलर ऑप्शंस हैं। ब्लैक वाला कलर मेरा इतना फेवरेट नहीं है, मुझे गोल्ड वाला या ब्लू वाला ज़्यादा अच्छा लगा इसमें, बट वो मार्केट में शॉर्ट करके थोड़ी सी ब्लैक मार्केट की जा रही है। बिल्ड क्वालिटी इसकी पॉलीकार्बोनेट है, मतलब प्लास्टिक है। बैक साइड के ऊपर ये जो शाइनी सी बैक प्लेट है ये भी प्लास्टिक की है और उभरे हुए कैमरा मॉड्यूल दिखने में अच्छी लुक देते हैं। प्रोफाइल थोड़ी सी फ़ोन की थिक है, होल्ड करने पे फ़ोन थोड़ा सा आपको ऑन the heavier side लगेगा। 199 ग्राम के आसपास इस फ़ोन का वेट है। केस लगा के मोस्टली लोग यूज़ करते हो तो इन्होंने डब्बे में केस दिया हुआ है कस्टमाइज्ड टाइप का, और 226 ग्राम के आसपास I think wait बन जाता है। तो अगर आप infinix के फ़ोन ही चलाते हुए आ रहे हो तो फिर तो ये फ़ोन आपको भारी फील नहीं होगा, बट अगर किसी और ब्रांड का फ़ोन चला के, लाइक ओप्पो वीवो टाइप के फ़ोन चला के आप इस फ़ोन पर आ रहे हो तो आपको थोड़ी सी हैवी वाली फील आएगी इसके ऊपर। बाकी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, अभी के लिए तो बेहतरीन और स्पीड से काम कर रहा है। और बाकी कुछ लोग कंप्लेन करें कि infinix के फ़ोन में फिंगरप्रिंट रिमूव हो जाता है कुछ टाइम के बाद, बट अभी इसमें नहीं रिमूव हुआ, अभी इसमें आ रहा है। तो उसके अलावा हैप्टिक्स जो हैं वो नॉर्मल वाइब्रेशन वाले जो होते हैं ना वही हैं, उसमें कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है। और डिस्प्ले पे कौन सी ग्लास प्रोटेक्शन इन्होंने यूज़ की है इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, और कौन सी आईपी रेटिंग है इसके बारे में मुझे कहीं पे भी कोई डिटेल नहीं मिली। बाकी इस फोन के साथ आउट ऑफ द बॉक्स एक 33 वाट वाला चार्जर भी रखा हुआ है इन्होंने, और जो इसकी 5000 एम एच की बैटरी को डेढ़ घंटे में जीरो टू हंड्रेड चार्ज करता है। और 33 वाट के हिसाब से ये जो चार्जिंग टाइम है थोड़ा सा ज़्यादा है, नहीं तो नॉर्मल जो दूसरे ब्रांड है रेडमी रियलमी टाइप के, उनकी जो 33 वाट है वो एक घंटा 5-10 मिनट के आसपास फुल कर देती है बैटरी को, तो थोड़ा ज़्यादा टाइम है। लेकिन जो बैटरी बैकअप है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा ओवरऑल। ऑटो स्विच पे रिफ्रेश रेट को रख के मैंने इस फ़ोन को यूज़ किया, कोई 8 घंटे के आसपास मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा था। और अगर आप 120 हर्ट्ज़ के ऊपर रख के कंटिन्यूस इस फ़ोन को यूज़ करते हो तो ये कोई छः साढ़े छः घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम देगा। इन शॉर्ट आप ये समझ लो कि ये फ़ोन बैटरी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक दिन आपका आराम से निकाल जाएगा। डिस्प्ले इस फ़ोन का 6.78 इंच का आईपीएस डिस्प्ले है, फुल एचडी प्लस के रेजोल्यूशन है, ऊपर से 120 हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट का ऑप्शन दिया हुआ है। चलने में स्मूथनेस फील होती है इसकी, हल्के फुल्के कहीं पे जिटर नोटिस होते हैं जो नॉर्मल है इस रेंज के अंदर, मसले वाली बात नहीं है। बट इस फ़ोन का जो रिफ्रेश रेट है वो मैंने 120 ट्वेंटी पे सिलेक्ट करके बैटरी मेरी 30 परसेंट से नीचे चल रही है और ये 60 हर्ट्ज़ के ऊपर फोर्सफुली इसने पुश कर दिया है, 120 हर्ट्ज़ को यूज़ नहीं करने दे रहा। तो ये चीज़ें भी थोड़ी देख लेना। टच रिस्पॉन्स भी मुझे ओवरऑल इतना मज़े का नहीं लगा इस फ़ोन का। मतलब अगर आप थोड़ा सा तेज़ तेज़ उंगलियां घुमाते हो इस फ़ोन पे तो फिंगर को समटाइम रजिस्टर करने में मिसिंग कर जाता है, तो मतलब आपको फील होता है कि टच इसका जो है ना समटाइम मिस कर रहा है। तो ये इशू नोटिस हुआ है मुझे। डिस्प्ले विजिबिलिटी इंडोर में तो कोई भी इश्यूज नहीं है, 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस है इसकी। अगर आप आउटडोर में जाते हो, तेज़ रोशनी में बैठ के इस फ़ोन को यूज़ करते हो तो वहाँ पे इसकी जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी सफ़र करेगी। जहाँ पे मल्टीमीडिया का एक्सपीरियंस है, वीडियोस देखते हुए डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, कंट्रास्ट हैं, जो इसके विंग एंगल्स हैं, वहाँ पे कोई भी इशू नहीं है, डिस्प्ले की क्वालिटी ठीक है। यूट्यूब प्लेबैक आपको 2K resolution में दे देता है, स्मूथ प्लेबैक है, फ्रेम्स बेहतरीन है वीडियो के, वहाँ पे इशू नहीं है। और नेटफ्लिक्स में मुझे इशू आया इस फ़ोन में, वाइड वन एल वन है, फुल एच डी में नेटफ्लिक्स आपको दिखा देगा, बट नेटफ्लिक्स की जो ऐप है वो लैग करती है इसके ऊपर। मतलब आप कंटेंट देख रहे हो आप, क्वालिटी उसकी अच्छी आ रही है, बट उसके जो फ्रेम है वो अटक रहे हैं, स्मूथ प्लेबैक नहीं है। दो तीन बार ऐप को मैंने अनइंस्टॉल करके देखा है, लेकिन ये इशू फिक्स नहीं हुआ। तो infinix के फ़ोन में अक्सर मुझे रिपोर्ट आती रहती है आप दोस्तों की तरफ से कि नेटफ्लिक्स इशू करती है, तो यहाँ पे भी इशू कर रही है नेटफ्लिक्स। उसके अलावा जो स्पीकर क्वालिटी है उसकी लाउडनेस वगैरह ठीक है, स्टीरियो सेटअप है, 60% आवाज़ नीचे से आती है, 40% ऊपर से आती है, लाउडनेस और क्लैरिटी ठीक है, बेसी साउंड नहीं है बट लाउडनेस वाली साइड पे ठीक है। और यहाँ पे जो मैजिक रिंग है ना, जो डायनामिक आइलैंड है, वो भी शशके मिल जाते हैं। परफॉर्मेंस को इस फोन में हैंडल करता है मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी नाइन। पैसों के हिसाब से 46,000 के प्राइस टैग पे पावरफुल हार्डवेयर नहीं है, बट बुरा भी रेट नहीं करूंगा मैं बॉक्स पैक की कैटेगरी में। डे टू डे यूज़ में तो मतलब सही चल जाएगा, वहाँ पे इश्यूज नहीं है। और L P D D R four X वाली एट जी बी रैम है, इसके डब्बे पे सोलह जी बी रैम लिखा हुआ है। आजकल इस कैटेगरी के जितने भी ब्रांड है वो ये गिमिक्स कर रहे हैं, डब्बे पे लॉलीपॉप वाली रैम को प्लस करके देते हैं और दुकान पे जब कस्टमर जाता है दुकानदार भी उसको बताता है हाँ भाई सोलह जी बी रैम है, तो एक्चुअल में कस्टमर अपना लॉस कर बैठता है। तो जो कस्टमर्स हैं उनको मैं यही कहूँगा कि जो एक्चुअली रैम है उसको लिया करो, लॉलीपॉप का फ़ायदा कोई नहीं है। रैम इसकी मल्टीटास्किंग को बिल्कुल ठीक मैनेज कर रही थी और दो सौ छप्पन जी बी की U F S two point two वाली स्टोरेज है, जो लॉन्ग टर्म यूज़ में भी आप अगर फिल करते जाओगे ना तो वैसे स्लो नहीं होती जिस तरह एक E M M C storage slow हो जाती है। उसके अलावा गेम खेलते हुए जो टच रिस्पॉन्स है वहाँ पे मुझे कुछ गेम्स में नोटिस नहीं हुआ, लाइक मैंने पबजी खेली है, फोर्टी एफ पी एस के ऊपर चलती है, तो वहाँ पे तो फायर मतलब सही चल रहे थे, जायरो भी हार्डवेयर वाला, तो वहाँ पे मुझे गेम प्ले के दौरान कोई इशू नहीं था। फोर्टी एफ पी एस का गेम प्ले ये ठीक मैनेज करके दे देता है। उसके अलावा कॉल ऑफ ड्यूटी खेली है, वहाँ पे भी इसका जो फायर रेट था वो मुझे ठीक लगा। कॉल ऑफ ड्यूटी भी मीडियम ग्राफिक्स के ऊपर ठीक चल जाती है। क्रिकेट की गेम के लिए मैंने रियल क्रिकेट 24 आजकल काफ़ी अच्छी चल रही है, वो मैं खेलता हुआ मुझे वहाँ पे जो है ना, जैसे जो बॉलर आता है बॉल कराने के लिए, तो मैं उस पोजीशन को सेट करना होता है, तो बटन मैंने अक्सर प्रेस किया, बिल्कुल सही जगह पे मैंने पॉइंट किया, लेकिन वो बटन मूव नहीं करता, टच मिस कर जाता है। तो ये चीज़ें मुझे गेम खेलते हुए, क्रिकेट की गेम खेलते हुए नोटिस हुई हैं, और कुछ गेम के दौरान थोड़ा बहुत कहीं पे गेम अटक भी रही थी। तो ये जो ऑप्टिमाइजेशंस है ना इनकी यूआई के अंदर जो चीज़ें हैं वो इधर उधर ही रहती हैं। तो ओवरऑल नॉर्मली यूज़ करोगे तो ठीक है।
टच रिस्पॉन्स का जो डिस्प्ले में इशू था वो मैंने आपको बताया। गेमिंग के दौरान सिर्फ क्रिकेट की गेम में मुझे नोटिस हुआ है। सॉफ्टवेयर पे ये फ़ोन एंड्रॉइड 13 लेके आता है, जिसके ऊपर infinix की अपनी XOS वाली स्किन है 13 पॉइंट समथिंग। और इनिशियली काफ़ी ब्लॉटवेयर है, जब आप फ़ोन को सेटअप करोगे ना तो infinix की अपनी फर्स्ट पार्टी ऐप्स हैं और साथ में कुछ थर्ड पार्टी ऐप का काफ़ी ब्लॉटवेयर है जो अनवांटेड नोटिफिकेशन भी पुश करता है और एक क्लीन एक्सपीरियंस को डिस्टर्ब कर देता है यूज़र के। अपडेट्स वगैरह infinix वाले वैसे ही नहीं देते, मतलब जो जिस वर्जन पे फ़ोन आता है इनका वो उसी पे चलता रहता है। तो अपडेट्स को लेके भी यूज़र परेशान है, क्लीन एक्सपीरियंस को लेके भी यूज़र परेशान है। और विद टाइम जो infinix के फ़ोन्स हैं ना, इनमें एड्स के जो इश्यूज़ हैं वो भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। और कुछ सॉफ्टवेयर रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं, लाइक काफ़ी यूज़र्स मुझे रिपोर्ट कर रहे थे कि वो infinix का जी नोट टेन प्रो यूज़ कर रहे हैं या पता नहीं कौन सा मॉडल यूज़ कर रहे हैं बजट का, फिंगरप्रिंट सेंसर सेटिंग में से गायब हो गया है। वो अगर जाते हैं कस्टमर केयर सेंटर पे, वहाँ पे बताया जाता है जी इतना खर्चा है उसके ऊपर। तो यार ये जो इश्यूज़ है ना सॉफ्टवेयर के, infinix को इसको सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ वो अपने फैंस को लूज़ कर देगा। नेटवर्क रिसेप्शन फ़ोन का ठीक है, कॉल क्वालिटी मैं नाइन बाई टेन रेट करूँगा। एक नंबर कहाँ पे काटा है, जो सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक नहीं दिया हुआ इन्होंने। उसके अलावा ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, दो सिम के साथ माइक्रो एसडी कार्ड आप यूज़ कर सकते हो। वोल्टी का सपोर्ट अवेलेबल है, वाईफाई कॉलिंग का भी सपोर्ट अवेलेबल है, फोर जी प्लस का भी सपोर्ट अवेलेबल है, बट आता जाता सपोर्ट है उसका। वो कहते हैं ना ਆਂਦਾ ਜਾਂਦੇ ਸਾਹ ਵਰਗਾ, तो वही सीन है, कभी कभार आ जाता है कभी कभार नहीं आता। तो ये यहाँ पे सिनेरियोज हैं। वाईफाई का रिसेप्शन ठीक है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग है वो भी मिल जाती है infinix के यूआई में चुपके वाली जो है। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर जिसका मैंने प्रीवियस किसी infinix की डिवाइस में आपको रिपोर्ट किया था इशू है, इस फोन में ठीक चल रहा था वो। एनएफसी का जो सपोर्ट है वो भी अवेलेबल है इस फोन में। कैमरास पे आता हूँ, बैक पे आपको तीन गोले नजर आ रहे हैं उभरे हुए, काम वाला एक ही गोला है 108 मेगापिक्सल वाला। अब नंबर तो बहुत बड़ा लगा दिया, infinix नंबर चाहे 200 मेगापिक्सल तक ले जाए, बट जब तक कैमरा की पोस्ट प्रोसेसिंग पे काम नहीं करेगा ना, कैमरा की दौड़ में आगे नहीं बढ़ सकता। तो ये फ़ोन कैमरा कैटेगरी वाला फ़ोन आपने कंसीडर नहीं करना उस पॉइंट ऑफ व्यू से। डे टाइम के ऊपर मैंने फोटोज़ को ट्राई किया है, कुछ हद तक आप डिसेंट फोटोज़ निकाल सकते हो इसके कैमरा से, बट लाइट को लेके चीज़ें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलती रहती हैं। ऑल्दो एच डी आर प्रॉपर तरीके से चीज़ों को हैंडल भी करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सम टाइम थोड़ा सा ब्राइटर एक्सपोजर मैनेज नहीं कर पा रहा था। और पोर्ट्रेट मोड में तो हाईलाइट्स को ब्लोन आउट कर रहा है क्योंकि एच डी आर वहाँ पे चलता नहीं है, और पोर्ट्रेट में आप ब्लर को भी ऊपर नीचे नहीं कर सकते। और उसके अलावा सही है, नाइट में मेरी हिम्मत नहीं पड़ी कैमरा को ट्राई करने की। फ्रंट पे 32 मेगापिक्सल का जो सेल्फी शूटर है वही मैं कहूँगा कि अच्छी लाइटिंग कंडीशन में या डे लाइटिंग कंडीशन में अगर आप लेते हो तो डिसेंट सेल्फी भी क्लिक कर सकते हो। बाकी वो एच डी आर इसका पोर्ट्रेट में नहीं चलता, तो ये चीज़ें देख लेना, लाइट थोड़ा सा आगे पीछे करेगा। वीडियोग्राफी जो है बैक साइड से और फ्रंट साइड से टू के रिकॉर्डिंग करता है, और ई I S आपका मिलता है ten eighty P thirty F S के ऊपर जाके, ten eighty P sixty F S का भी ऑप्शन रखा हो गया दोनों साइड के ऊपर। बट दुनिया हिल रही होती है, ई I S वाली साइड पे थोड़ा क्रॉप वाला जो एल्गोरिथम है वही यूज़ करता है। और लाइट कंट्रोल को लेके ना फ्रंट साइड के ऊपर मुझे काफ़ी मतलब इशू नज़र आए हैं। हालांकि इतनी कोई लाइट भी ज़्यादा नहीं थी, क्लाउडी वेदर था, फिर भी ओवर एक्सपोज किए जा रहा था। तो देखो ये कोई डेडिकेटेड कैमरा कैटेगरी वाला फ़ोन नहीं है, कुछ हद तक अच्छी लाइटिंग में कुछ डिसेंट फोटोज़ आपको दे देगा, बट वीडियोग्राफी मुझे इसकी मज़े की नहीं लगी। तो अगर आप एक प्रॉपर कैमरा फ़ोन देख रहे हो तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं बना हुआ। देखो जो मेरा फाइनल वर्डिक्ट है Hot 40 Pro को लेके, जो भी pros and cons थे मैंने सब आपको बता दिए इस फ़ोन के। 46,000 के प्राइस टैग के ऊपर डिज़ाइन की वजह से मैं पैसे लगाऊंगा ऐसा कभी मैं करता नहीं हूँ और ना ही मैं आपको मशवरा देता हूँ। सेम अगर आपको infinix का ही फ़ोन लेना है, सेम काइंड ऑफ फीचर लेने हैं, तो अट्ठतीस हज़ार रुपया लगाओ, आठ हज़ार रुपया बचाओ अपना, Infinix Note 30 आपको मिल जाएगा। वो भी फ़ोन मैंने नॉट रिकमेंड किया था अपने review में जब वो 54,000 पे था, अब वो अपनी सही प्राइस के ऊपर आया हुआ है। नॉर्मल टाइप के यूज़ में आप ले सकते हो, उन्नीस बीस डिफरेंस है कैमरा सेंसर का और चार्जिंग का, इसके अलावा कोई डिफरेंस नहीं है। और अगर आपको पैंतालीस पचासी लगाना है, कोई डब्बा पैक में ढूंढ रहे हो कोई रीजनेबल फ़ोन, तो कैमन 20 Pro आप देख सकते हो, एमोलेड वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है। और जैसे infinix ये मतलब गेमिंग के वो शशके शशके बना के बेच रहे हैं ना, मतलब गेमिंग का स्टैंडर्ड सिक्सटी एफ पी एस है भाई, 2024 आ गया, फोर्टी एफ पी एस को बस वो नॉर्मली कैजुअल में ही आप कंसिडर कर सकते हो। तो गेमिंग अगर तगड़ी करनी है ना तो फिर आपके लिए किट फ़ोन्स की ऑप्शंस का मतलब ओपन है। स्नैपड्रैगन 865 के तगड़े हार्डवेयर है, मतलब उसको कहते हैं असल गेमिंग। तो उसके लिए एल जी वी सिक्सटी आपको मिल जाएगा, फुजित्सु का एफ फिफ्टी वन आपको तगड़ा फ़ोन मिल जाता है अंडर फोर्टी थाउजेंड भाई। तो ये यहाँ पे चीज़ें, I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। Hot 40 Pro को अभी के लिए जो इसकी 46,000 प्राइस है, इसके ऊपर मैं नॉट रिकमेंड कर रहा हूँ इस फ़ोन को, आपको ये फ़ोन नहीं लेना चाहिए। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली video में। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।